Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए स्टॉक जिसको हमने अभी नवंबर सीरीज में कवर किया था, उसके बाद ये आपको 15 से 20 परसेंट का Return आराम से दे चुका है विद इन वन मंथ, बल्कि एक महीने से भी कम टाइम में। लेकिन अब स्टॉक और भी बड़े धमाके के लिए तैयार होता है। जैसे मैं आपको कहता हूँ ना, जब भी आप पोजिशनल तो अलग अलग स्टेजेस होती है, आपने 10-20 परसेंट कमा ली है, लेकिन अब आगे आगे की रणनीति क्या है वो डिपेंड करता है आप किस तरीके के प्लेयर हो। लेकिन माला माल करने वाला ये स्टॉक है, fundamentally strong share, future perspective वाला शेयर अगर आप देखो इसको, और साथ के साथ टेक्निकल एनालिसिस पे ऐसे पॉइंट पे जब खड़ा होता है तो भैया मैं कहूँगा आप कहोगे भाई जमा करते रहो जमा करते रहो, ये तो बहुत लंबा भागने वाला है। Long Term Investment वाला स्टॉक मैं इसको क्यों कहता हूं, और काफी लोगों का पसंदीदा शेयर भी है। चलिए सीधे स्टॉक की तरफ आपको लेके चलता हूं और आगे बढ़ने को बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Bharat electronics limited BEL, अगर आप यहाँ पे देखो 35 परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज आज की डेट में, एक करोड़ सोलह लाख शेयर्स ट्रेड हुए, 114 का प्राइस आज की डेट में है। लेकिन ये स्टॉक है रडार्स का शेयर। सोचिए रडार बहुत इंपॉर्टेंट, आने वाले टाइम में जो लड़ाई है वो है वो लड़ाई है इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की, और उसमें रडार और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं डिफेंस सेगमेंट पर, और उसके ऊपर ये काम कर रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे हो, इंडिया पहले तो मेजर, पहले क्या आज भी मैं कहूँगा मेजर इंपोर्टर रहा हुआ है डिफेंस के इक्विपमेंट का, लेकिन धीरे धीरे गवर्नमेंट की पॉलिसीज बदल रही हैं और प्राइवेट प्लेयर को इंडिया के अंदर इनवाइट किया जाता है, जैसे अमेरिका यूरोप में होता है उस तरीके से, और प्राइवेट प्लेयर को इनवाइट किया जा रहा है। और इन कंपनी जैसे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स जैसी कंपनी, जो बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पे हैं, इनके ऊपर भी प्राइवेट Investment लाई जा रही है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, जिसके जरिए ये कंपनीज की भी एफिशिएंसी काफ़ी बढ़ रही है और कंपटीशन में ये काफ़ी आगे। इसीलिए ये भारत इलेक्ट्रॉनिक्स एक स्ट्रेटेजिक वाली कंपनी है इंडिया के डिफेंस सेगमेंट के लिए, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्यूचर पर्सपेक्टिव से। लेकिन अभी भी अगर आप देखो जीरो डेट की कंपनी है और बढ़िया डिविडेंड देती है, सत्ताईस हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, हर सोलह रुपए पे आपको एक रुपये कमा के दे रही है। अब आपको हो गया ये तो बहुत ही बढ़िया बात। अर्निंग पर शेयर देखिए सात रुपए के आसपास का earning per share, sales growth बहुत ही जबरदस्त है। पिछले अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी देखो तो बहुत बहुत बढ़िया प्रॉफिट मैं आपको कहूंगा। देखिए अब ये स्टॉक मैं आपके लिए आज क्यों लेके आया हूँ, कुछ दिन पहले भी नवंबर के 10-20 के आसपास मैं आपके लिए स्टॉक लेके आया था, लेकिन अभी सिचुएशन बदल रही है। म्यूचुअल फंड वाले लगातार माल यहाँ पे खरीद रहे हैं और इन म्यूचुअल फंड के साथ साथ मैं कहूँगा अभी प्रमोटर ने जो है माल, मतलब प्रमोटर कौन है, सरकारी कंपनी तो सरकारी मेजर है, सरकार ने धीरे धीरे करके fifty one point वन परसेंट की होल्डिंग है, लेकिन म्यूचुअल फंड के पास 25 से 26% की हिस्सेदारी यहाँ पे है। अब ये स्टॉक का आपके सामने लाने का इंपॉर्टेंस मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले चार्ट को देखेंगे, लेकिन चार्ट पे जाने से पहले जरा इस वीडियो को देखिए। मैंने आपको नवंबर 19 को ये वीडियो क्रिएट किया था जब ये हमारी करेक्शन ऑलमोस्ट रिजॉल्व होके भागने लग गया था। जरा ध्यान से सुनना इस पार्ट को, आपको बहुत कुछ लर्निंग मिलेगी।
पल्स को देखो, यहाँ से लेके यानी कि 60 से लेके 120 तक डबल हो गया था। डबल के बाद कोई मेजर करेक्शन आपको देखने को नहीं मिला। छोटे छोटे करेक्शन थी, ये देखिए छोटे करेक्शन, ये भी छोटे करेक्शन मैं इसको कहूंगा, कोई मेजर करेक्शन देखने को नहीं मिला। लेकिन अब एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी, वो करेक्शन आपके सामने आया और बहुत ही बढ़िया सुंदर करेक्शन मैं इसको कहूंगा, जो कि रिजॉल्व होते होते आज इसने एक बढ़िया वॉल्यूम का टावर आपको दिखाया। मैं छोटे टाइम फ्रेम पे आपको लेके चल।
तो ये करेक्शन के रेजोल्यूशन को आपने देखा किस तरीके से ये करेक्शन रिजॉल्व हुआ। और अगला 120, जैसे कि हम पहले भी कह रहे थे कि 120 की range is the most important hurdle. ये रेंज के नियर ब्रेकआउट नियर करेक्शन आपके लिए बहुत, उस टाइम पे 103 102 के आसपास का प्राइस था, वहां से लेके इस लेवल तक ये पहुंच चुका है। लेकिन आगे की रणनीति अब क्या करें इस स्टॉक में, तो आपको चार्ट के ऊपर लेके चलता हूं और समझाते हैं यहाँ पे। अब जरा तसल्ली से देखिए इस स्टॉक को, अब तसल्ली से देखिए, जिस चीज की रिक्वायरमेंट थी वो चीज बिल्कुल हमारे सामने आ गई है। इसीलिए मैं आपको वो नवंबर 20 का वीडियो था जब प्राइसिंग इस रेंज में थी और ऑलरेडी अब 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 जो स्ट्रेटेजी वाले लोग होते हैं, मैं आपको क्लियर कट बता दूं, सबसे पहले आप हमेशा किसी भी स्टॉक में या फिर अपने अपने जो फेवरेट मूव्स है ना उनको समझ लीजिए कि आपको कौन से मूव्स में सबसे ज्यादा फायदा होता है। अब ये 120 का लेवल है एज एक्सपेक्टेड। अगर पुरानी वीडियोस आप देखें बेल की, जो मैं आई बटन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी आपको यहाँ पे बताऊंगा कि ये लेवल मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। मेरे लिए क्या मैं कहूँगा, टेक्निकल एनालिसिस वाले के लिए लेवल बहुत इंपॉर्टेंट था और अब इस लेवल पे हमें बनने वाला है। और आज 11 दिसंबर की ये वीडियो मैं क्रिएट कर रहा हूँ, ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट और आप इस लेवल को देखिए। अब आप इसको क्या कहोगे, कहोगे इनवर्स हेड एंड शोल्डर है, अब तो ब्रेकआउट की बारी है। और अगर यहाँ पे जिस तरीके से आप छोटे टाइम फ्रेम में करेक्शन जो चल रही है वो रिजॉल्व होती है, ये बड़ा धमाका होता है तो कहाँ जाएगा। बड़ा धमाका अगर होता है ना तो ये स्टॉक के रुकने के लिए आगे कुछ नहीं है। फिर सीधे जो सफर है वो 190 200 का, मतलब 120 से 190 200 पता हो कितना परसेंटेज होता है, तो आगे कोई हर्डल नहीं है। तो ऐसे स्टॉक्स में जब भी मूव आता है बड़े धमाके के साथ आता है। तो मार्केट भी स्टेबल कंडीशंस में आ चुकी है और आप ये मान के चलिए कि जो म्यूचुअल फंड एंड ऑल बड़े बड़े लोग होते हैं वो खरीदारी यहाँ पे जब करेंगे तो ये कहाँ तक जाएगा, क्योंकि मार्केट स्टेबल हो चुकी है। अब जो करेक्शन आएंगी उन करेक्शंस में लोग अच्छे से यहाँ पे एंट्री करने वाले हैं। ये देखिए अब आप सिचुएशन क्या कुछ चल रहा है। अब इस पूरे सिचुएशन को मैं आपको दिखा रहा हूँ लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, क्योंकि ये मंथली चार्ट है। अब मैं वीकली चार्ट पे आपको लेके चलता हूँ ताकि आप और अच्छे से समझ पाए।
अब वीकली चार्ट नवंबर 20 का जब हमारा वीडियो क्रिएट हुआ था तो उस टाइम पे प्राइस इसी रेंज के आसपास कहीं था, 100 102 के आसपास। तो ये करेक्शन हमारी तब रिजॉल्व हो रही थी। जैसा हम कहते हैं भाई करेक्शन रिजॉल्व होगी, अब ये भागने वाला है सीधे 120 तक, या तो सीधे भागे या फिर हल्का सा इस तरीके से आपको छोटे टाइम फ्रेम में अगर करेक्शन देता है, लेकिन 120 के आसपास ये आपको सम्मान जरूर देगा। क्यों जरूर देगा? क्योंकि भाई 120 के आसपास छोटी करेक्शन, कंसोलिडेशन, क्योंकि भाई इंपॉर्टेंट एरिया है। जैसा मैंने आपको कहा ना, छत तोड़ने के लिए हमको क्या चाहिए, हमारे जो डायलॉग्स होते हैं तो कॉमन होते हैं यहाँ पे। छत तोड़ने के लिए आपको एकदम, आपको बिल्कुल मैं कहूँगा वहाँ हथौड़ा मारना ही पड़ेगा धीरे धीरे करके, तब वो छत टूटती है। और उस एरिया में जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट थी वो आपके सामने ये वीक एंड हो चुका है और वीक पे इनडिसीजन वाली कैंडल बन चुकी है, यानी कि आने वाला समय आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर करेक्शन आती है तो उसका रिजोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट, इसीलिए मैं आपके लिए ये वीडियो यहाँ पे लेके आया हूँ कि भाई मौका अब बनने वाला है और इसके ऊपर जैसे फॉलोअप होगा, मौका जब करेक्शन रिजॉल्व होगा तब भी हम बात करेंगे। बट वीकली पे करेक्शन के सिग्नल आ चुके हैं। अभी करेक्शन ऐसा नहीं कि नेक्स्ट वीक ही ये रिजॉल्व हो सकता है या नेक्स्ट एक दो वीक में रिजॉल्व हो सकता है, लेकिन सिग्नल हमें दे दिए कि भाई 120 का सम्मान हमने किया है और ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट एरिया था, इसके नियर अब हम कंसोलिडेट करने जा रहे हैं। और कंसोलिडेशन इस वीक में भी मैं कहूँगा complete consolidation kind of signal आपको देखने को मिले। जरा देखिए, जरा देखिए सिग्नल्स कैसे हैं। कंप्लीट इंडिसीजन और 120 नहीं 124 के लेवल पे। अब आपको क्या यार 120 का एरिया पार करके तो पुल बैक भी डेफिनेटली, अब आप इसको पुल बैक भी कह सकते हो, बट जरा वॉल्यूम देखिए यहाँ पे, जिस कैंडल ने 120 24 के आसपास तक का लेवल टच किया उसका जरा वॉल्यूम देखिए, क्या जबरदस्त वॉल्यूम, जबरदस्त वॉल्यूम के बाद बिल्कुल छोटे वॉल्यूम के साथ जो है वो सेलिंग देखने को मिली। तो आगे का टाइम जो है वो इंपॉर्टेंट है। और अगर जैसे मैं बार बार आपको कहता हूँ, अगर ये करेक्शन थोड़ा और डीप आ जाए, बुलिश क्रॉस बना है, बुलिश क्रॉस के बाद एज एक्सपेक्टेड हमारी क्या होती है, करेक्शन की एक्सपेक्टेशन होती है। अभी करेक्शन चाहे 20 के नियर 110 के लेवल पे आए, चाहे ये 102 के लेवल पे वापस आ जाए या हल्का सा नीचे 100 के लेवल पे आ जाए। कई बार अगर मार्केट की कंडीशन अच्छी नहीं तो थोड़ा डीप भी हो सकती है करेक्शन, याद रखें। अगर मार्केट की कंडीशन अच्छी नहीं हो, कई बार क्या होता है कि एकदम डीप करेक्शन होती है, लेकिन वहां पे बायर्स इस तरीके से बायर एक्टिव होता है तो वो डीप करेक्शन सीधे रिजॉल्व होती है, बिल्कुल ऐसे भागती है कि हाँ भाई किसी को मिल जाता है कि भाई मेरे को तो डायमंड मिल गया, सस्ती प्राइसिंग पे मिल गया, और खरीदता है तो सीधे ही वापस होता है। तो वो जो रिजॉल्यूशन होता है ना वो बहुत ही खतरनाक, उसके बाद प्राइस में और आपको मूवमेंट देखने को मिलता है। तो नेक्स्ट जो अभी है करेक्शन, मैं कहूँगा वो जो करेक्शन अभी चल रही है इन प्रोग्रेस, अभी ये रिजॉल्व नहीं हुई है, याद रखें ये रिजॉल्व नहीं हुई है, this is in progress correction, और ये आपको आने वाले टाइम पे बढ़िया अपॉर्चुनिटी देने वाली है, क्योंकि डेली पे बुलिश क्रॉस के बाद अभी तक हमारे पास कोई करेक्शन नहीं थी। ये छोटे यहाँ पे एक स्मॉल करेक्शन थी, लेकिन करेक्शन हमको बुलिश क्रॉस के बाद 20, 50 या 50 से थोड़ा सा नीचे तक की करेक्शन काम करती है और वो बढ़िया काम करती है। और पिछले करेक्शन रेजोल्यूशन को आप देखोगे तो ये एरिया देखिए कैसा रिजॉल्व हुआ, जरा देखिए तसल्ली से देखिए इस एरिया को कैसे करेक्शन रिजॉल्व हुआ। और ये देखिए आरएसआई आपको इंपॉर्टेंट पार्ट पहले बता देता भैया ये करेक्शन रिजॉल्व होने जा रहा है, और इस कैंडल ने हमें कंफर्म कर दिया था भाई एंट्री कर सकते हो। तो लोग जो थोड़ा डिटेल में समझते हैं, थोड़ा इजीली समझते हैं, तो उन्होंने 92 93 के लेवल से एंट्री करना स्टार्ट कर दिया होगा विद अ स्टॉप लॉस ऑफ ये 85। देखिए कितना रिस्क है, कम से कम रिस्क है। तो ये सारी चीजें आप भी यहाँ पे मैं कहूँगा सीधे सीधे समझ सकते हो कब एंट्री करनी है, कब एग्जिट करनी है। और जो लोग जिन्होंने 92 पे एंट्री किया होगा वो कब निकल गए होंगे भाई इस कैंडल को देख के। अब आगे भागे ना भागे, अगर मैं यहाँ पे 92 पे एंट्री किया होता तो मैं यहाँ पे इस कैंडल को देख के इस लेवल पे यानी कि 114 113 का जो ये लेवल है यहाँ पे अपना एक प्रॉफिट का हिस्सा बुक कर चुका होता, चाहे वो 50% हो, चाहे वो 60% हो, 100% हो। तो यहाँ पे बुकिंग मेरी स्टार्ट हो चुकी होती, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशन अभी एक करेक्शन की और है। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि एक थीसिस बना के चलिए, एक सोच बना के चलिए मार्केट में अपने हिसाब से, और उसके बेसिस पे काम कीजिए तो आपको फायदा बहुत होगा। फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। और अगर फंडामेंटली देखें तो ये स्टॉक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, फ्यूचर पर्सपेक्टिव से देखें तो भी बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। लेकिन अगर ये एरिया यहाँ पे करेक्शन रिजॉल्व होती है तो फिर सीधे अगला लेवल जो है 190-200 के आसपास है। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.